दोस्तों नमस्कार। आप देख रहे हैं Indian Gardening और अभी जो आप देख रहे हैं धनिया का अपडेट है, जो कि बहुत कम ये हुआ था, जर्मिनेट हुआ था, लेकिन ये इतना घना हो गया है और कहीं कहीं पर ये थोड़ा थोड़ा जन्म हुआ था, बहुत कम था, लेकिन इसका जितना कम रहता है बीज उतना ही ज़्यादा ये इसका पौधा जो है सो मजबूत और स्वस्थ होता है, क्योंकि सारा न्यूट्रिशन इसको मिलता है। और देखिए कितना मोटा मोटा इसका रूट सब है, देख सकते हैं। तो बहुत ही घना हो गया, इसको हम कितना बार हार्वेस्ट भी कर चुके हैं। तो तो फिर जैसे कि ये पूरा हम नहीं उखाड़ते हैं, इसको ऊपर से ही तोड़ लेते हैं, तो नीचे से फिर जो है सो पत्ता देना शुरू करता है। तो धनिया जो है सो आप ज़रूर उगाइए अपने garden में, छोटा सा छोटा कंटेनर में। अभी इसका सीज़न है, किसी भी तरह से आप उगा देते हैं तो इसका जो है सो अच्छा से चलेगा। देखिए ये जो पत्ता क्या कहते हैं इसका था, पालक का था और पूरा खा गया है, भुआ है और इसको हमको करना पड़ेगा स्प्रे। भुआ देखते हैं इसका जो है सो पूरा पता चलता है, पूरा खा खा के। और ये जो है सो एकदम ये के देखिए इसमें भी बहुत कम था, तो कुछ जो है सो जर्मिनेट हो रहा है, आप देख सकते हैं। जो कुछ जो है सो जर्मिनेट अभी भी हो रहा है और कुछ जो है बड़ा बड़ा भी हो गया है। तो देखिए कुछ ऐसे ही इसको निकलते रहता है। और आप जैसे कि बहुत कम है, बहुत ये हो गया, तो आप थोड़ा सा फुला के इसको इसमें छींट दीजिए और, और फिर ये निकलते रहेगा, आप उखाड़ते रहेंगे। और पूरा जो है सब धनिया का अभी से लेके जून तक, जो बारिश के समय के पहले तक आप लेते रहेंगे। इस तरह धनिया थोड़ा सा मेंटेन है और इसका जर्मिनेट जो होता है थोड़ा सा समय लगता है, 25 से 30 दिन में ये जन्मता है, जल्दी नहीं ये जर्मिनेट होता है। तो आप फुला के उसको थोड़ा सा क्रश करके, पहले क्रश कर लें, फिर फूलने के लिए रख दें और उसके बाद जो है सो आप इसको बो सकते हैं। तो छोटा सा छोटा कंटेनर में आप बोइए धनिया को, बहुत ही ईजिली हो जाएगा। आप किचन में भी छोटा सा जो डिब्बा बैग रहा उसमें भी आप रख सकते हैं। और जो है सो ये धनिया का और ख़ुद से जो उगाते हैं उसका जो खुद से चटनी सिलौटी पर पीसते हैं तो उसका बहुत ही स्वादिष्ट और सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो खुद से उगाएं और सालों भर, कितना तो सालों भर चलता है, लेकिन सालों भर मेरे पास जो है हम अभी तक जो बुआई मतलब जो garden गार्डनिंग करते हैं तो सालों भर तो नहीं होता है, बरसात में बहुत, बरसात से पहले तक हो ही जाता है। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा, लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। फिर अगले वीडियो मिलते हैं। Thank you.